फ्लार्स फ्लार्स फूलों की बर साथ कैसे होती है मूँ मैं दिखाती हूँ यह देखो वाव सब खुबसूरत से फ्लार्स सिल्क ट्री के मैं एकठे कर लाई हूँ देखो कितने खुबसूरत है यह फ्लार्स बस नीचे गर के इसी तरह खतम हो जाते हैं तो मैं इनको हमेशा एकठे कर के ले आती हूँ और किसी भी वावज में जैसे मेरे पास यह क्रिस्टल का बड़ा सा वावज है तो मैं इसमें पानी भरके बीच में आप पैबल्स भी डाल सकते हैं तो इसमें यह फ्लार्स इसी तरह देखो कितना बड़ा और खुबसूरत फ्लार है बजाए इसको यह वहीं वेस्ट हो जाएं आप भी अगर आपको कहीं गिरे हुए फ्लार्स मिलते हैं तो उनको सहेच के घर ले आओ और पानी भरके उसमें डाल लो एक खुबसूरत सा अरेंडमेंट भी तियार हो जाता है और इस फ्लार्स की यह हफ़ता दस दिन तक यह फ्लार्स पानी में रह जाते हैं देखो कितना खुबसूरत यह अरेंडमेंट हुए और यह फ्रेश फ्लार्स है यह दस पंदरा दिन आपके पानी में रह जाते हैं ये आपके कमरे को एक बहुत अच्छा लुक देते हैं तो आप भी इसी तरह कहीं आपको फ्लार्स गिरे हुए मिलते हैं ये जड़ जाते हैं पेड़ से उसको वहीं जमीन पे खतम होने के बजाए उन फ्लार्स को उठा के लाईए एक खुबसूरत वाज में उनको डाल कर उनकी लाइफ बढ़ा सकते हैं ये हैं आप इसी तरह से और फ्लार्स भी रख सकते हैं पुल्मेरिया के फ्लार्स बहुत सारे गिरे होते हैं और हार सिंगार के फ्लार्स भी बहुत सारे सुबा गिरे होते हैं आप इन फ्लास को इकठे करके अपने ड्राइंग रूम की शुबा बढ़ा सकते हैं तो कैसी लगी आपको मेरी शेरिंग अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब थैंक यू